फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे मिनिएचर सर्किट ब्रेकर यानी कि MCB के Short Circuit Rating के बारे में। हमारे एक व्यूअर का कमेंट आया है कि किसी भी MCB पर Short Circuit Rating बेसिकली लिखी कहाँ पर रहती है, Short Circuit Rating का मतलब क्या होता है और Short Circuit Rating को पढ़ा किस तरह जाता है, इस पर एक शॉर्ट में वीडियो बनाइए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक एग्जाम्पल लेकर बताऊंगा कि Short Circuit Rating बेसिकली कहाँ पर लिखी हुई है, उसको किस तरीके से रीड किया जाता है, ताकि किसी भी एप्लीकेशन के लिए आप MCB का सिलेक्शन प्रॉपर्ली कर सकें। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। दोस्तों, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर नॉर्मली दो फॉल्ट के अगेंस्ट हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, ये हम सब जानते हैं। एक तो होता है ओवरलोड के अगेंस्ट प्रोटेक्शन और एक होता है शॉर्ट सर्किट फॉल्ट के अगेंस्ट प्रोटेक्शन। अब आप किसी भी टाइप के MCB को देख लीजिए, उस पर ओवरलोड की रेटिंग भी आपको लिखी हुई मिलेगी कि अगर ओवरलोड की कंडीशन होती है तो कितना एम्पियर करंट ये पर्टिकुलर MCB सस्टेन कर सकता है। दूसरा, आपको Short Circuit Rating भी देखने को मिलेगी कि अगर शॉर्ट सर्किट की कंडीशन होती है तो आपका MCB मैक्सिमम कितने एम्पियर का करंट अपने कॉन्टैक्ट के थ्रू फ्लो करवा सकता है। बात सिर्फ इतनी है कि आपको ये पता होना चाहिए कि ओवरलोड की जो रेटिंग है उसको कहां पर देखना है और शॉर्ट सर्किट फॉल्ट के अगेंस्ट जो रेटिंग प्रोवाइड की गई है मैन्युफैक्चरर के थ्रू उसको MCB में कहां पर देखते हैं। तो दोस्तों, इस पिक को देखिए, इस पिक पर जैसे सी थर्टी टू लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये हो गया कि यह बत्तीस एम्पियर की MCB है। अगर यहाँ पर सी ट्वेंटी फाइव लिखा रहता तो यह पच्चीस एम्पियर की MCB होती थी, सी सिक्सटीन लिखा रहता तो यह सोलह एम्पियर का MCB होता था। तो बेसिकली ये जो थर्टी टू आप देख रहे हैं, या इसके जगह सोलह हो सकता है, पच्चीस हो सकता है, सिक्सटी थ्री हो सकता है, ये जो रेटिंग है ये बेसिकली आपकी ओवरलोड की रेटिंग है। अगर हम लोग सी थर्टी टू की बात करें तो इसका मतलब ये होता है कि ये जो पर्टिकुलर MCB है ये मैक्सिमम थर्टी टू एम्पियर का करंट सस्टेन कर सकती है। अगर थर्टी टू एम्पियर से ज़्यादा का करंट एक नॉर्मल रनिंग कंडीशन में इससे फ्लो होगा तो इस पर्टिकुलर MCB के लिए वो ओवरलोड की कंडीशन होगी और आपकी जो MCB है उस कंडीशन को एबनॉर्मल मान के सर्किट को ट्रिप कर देगी। यहाँ दोस्तों, अगर आपके माइंड में यह सवाल है कि ये जो सी अल्फाबेट लिखा हुआ है इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है, तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि MCB अलग-अलग टाइप की आती है। B type MCB, C type MCB, K type MCB। MCB के बहुत सारे टाइप्स हैं जिन्हें अलग-अलग एप्लीकेशंस में यूज किया जाता है। तो कितने टाइप की MCBs होती है, कौन से एप्लीकेशन के लिए कौन से टाइप की MCB को यूज करना है, ये अगर आपको जानना हो तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा। उस वीडियो को देखकर टाइप्स ऑफ MCB और कौन से एप्लीकेशन के लिए कौन सी MCB को सिलेक्ट करना चाहिए, ये सारी चीजें आपके माइंड में क्लियर हो जाएगी। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं Short Circuit Rating के बारे में। तो देखिए, ये जो सी थर्टी टू लिखा हुआ है इसके जस्ट नीचे आप देखेंगे तो टेन थाउजेंड और थ्री लिखा हुआ है। ये जो टेन थाउजेंड है ये बेसिकली इस पर्टिकुलर MCB की Short Circuit Rating है। Short Circuit Rating का सीधा सा मतलब ये होता है कि अगर आपके सर्किट में शॉर्ट सर्किट की कंडीशन अराइज होती है तो उस केस में इस पर्टिकुलर MCB से मैक्सिमम कितना मैग्नीट्यूड ऑफ करंट आप इजीली फ्लो करवा सकते हैं कि इस MCB के जो कॉन्टैक्ट है ये बर्न आउट नहीं होंगे। देखिए, किसी भी सर्किट में जब शॉर्ट सर्किट होता है तो करंट का मैग्नीट्यूड बहुत ड्रास्टिकली बढ़ता है। तो ये जो 10,000 आप देख रहे हैं ये बेसिकली इस पर्टिकुलर MCB की Short Circuit Rating है कि अगर इस पर्टिकुलर MCB के सर्किट में शॉर्ट सर्किट होता है तो उस केस में मैक्सिमम 10,000 एम्पियर का करंट अगर फ्लो होता है तो उस करंट को ये पर्टिकुलर MCB इजीली ट्रिप करवा सकती है, इजीली सर्किट को इंटरप्ट कर सकती है। पर अगर मान लीजिए शॉर्ट सर्किट कंडीशन में 10,000 एम्पियर से ज्यादा का करंट फ्लो हो गया तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आपका जो MCB है उसके कॉन्टैक्ट जल जाएंगे। बेसिकली आपकी MCB पूरी तरीके से बर्नआउट हो जाएगी, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर MCB है ये 10,000 एम्पियर तक का ही करंट सस्टेन कर सकती है in case of short circuit fault. तो 10,000 एम्पियर तक का करंट अगर शॉर्ट सर्किट कंडीशन में फ्लो होता है तो इस MCB के कॉन्टैक्ट को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ये MCB इजीली आपके सर्किट को ट्रिपिंग प्रोवाइड करवा देगी। अब दोस्तों आपके माइंड में सवाल आएगा कि ये जो 10,000 के आगे तीन नंबर लिखा हुआ है, थ्री नंबर जो लिखा है, इसका क्या मतलब होता है। तो देखिए, कोई भी MCB को ट्रिप होने के लिए थोड़ा टाइम लगता है। अगर 10,000 एम्पियर का करंट उसके कॉन्टैक्ट के थ्रू फ्लो हो जाए तो MCB तुरंत ट्रिप नहीं हो पाएगा, उसको दो मिली सेकेंड, तीन मिली सेकेंड कुछ मिनिमम टाइम रिक्वायर्ड होगा सर्किट को ट्रिप करने के लिए। तो वो कितना मिनिमम टाइम का रिक्वायरमेंट है इस पर्टिकुलर MCB को, वो ये थ्री नंबर आपको बताता है। जैसे इस पर्टिकुलर केस में अगर शॉर्ट सर्किट केस होता है और हाई मैग्नीट्यूड ऑफ करंट आपके MCB के कॉन्टैक्ट के थ्रू फ्लो होगा तो तीन मिली सेकेंड्स में आपका ये जो MCB है ये सर्किट को ट्रिप कर देगा। तो दोस्तों इस तरीके से Short Circuit Rating को रीड किया जाता है। अब किसी भी MCB पर देख लीजिएगा, वहां पर आपको ओवरलोड की रेटिंग भी मिलेगी और वहां पर शॉर्ट सर्किट की रेटिंग भी मिलेगी। Short Circuit Rating का बेसिकली मतलब यही है कि ये आपके MCB की ब्रेकिंग कैपेसिटी है कि मैक्सिमम कितने एम्पियर का करंट ये MCB इजीली ब्रेक कर सकता है without damaging its own contact. तो दोस्तों MCB की Short Circuit Rating का मतलब क्या होता है, ये कहाँ पर देखी जाती है, किस तरीके से इसको रीड करते हैं, या अगर आपको क्लियर हुआ हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.